हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको bafla बनाने की simple व साधारण विधि बताएंगे। उसके लिए हमें चाहिए दो कटोरी bafla का बड़ा आटा, एक कटोरी बारीक आटा जो हम ऐसे छान लेंगे, और एक कटोरी makka का आटा। इससे क्या bafla दरदरे व सॉफ्ट बनेंगे। ऐसे छान लेंगे। bafla के बड़े आटे से bafla सॉफ्ट और दरदरे बनते हैं, जिसमें हमें ज़्यादा सामग्री की आवश्यकता नहीं होती है। फिर इन्हें हम अच्छे से हिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इन बाफलों में डालेंगे, bafla आटे में डालेंगे दो चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच अजवाइन। फिर हम इन्हें अच्छे से हिला लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। इससे क्या हमारे bafla दरदरे और सॉफ्ट बनेंगे। इन्हें हम अच्छे से हिला लेंगे। तेल को बाद में डालकर इसलिए हिलाया जाता है ताकि आटे में नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद हम आट, आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे। यदि तीन कटोरी गेहूं का आटा लिया है तो एक कटोरी makka का आटा लेना ज़रूरी है। अब इस आटे को हम गूंद लेंगे और इसे थोड़ा हम सॉफ्ट ही गूंदेंगे ताकि हमारे bafla नरम हो। ये हमारा आटा गूंद के तैयार है। इसे ज़्यादा अच्छे से नहीं गूंदेंगे फ्रेंड्स। अब हम इसकी थोड़े बड़े साइज़ के bafla बनाएंगे ताकि अंदर से वो दरदरे हो। ज़्यादा छोटी छोटी साइज़ नहीं बनाएंगे।
ये हमारे bafla बनकर तैयार हैं फ्रेंड्स। अब हम इन्हें उबलने के लिए रखेंगे। ये हमारा पानी भी उबल के तैयार है। अब इन्हें एक एक करके इसे पानी में डालेंगे और कम से कम दस मिनट के लिए इन्हें उबलने देंगे और इन्हें हम ढक के रख देंगे। ये ऐसे ढक दिया। अब हम चेक करेंगे कि हमारे bafla, देखिए फ्रेंड्स, हमारे bafla उबल के तैयार हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। दस मिनट तक हम इन्हें उबलने दिया। अब इन्हें एक थाली में ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे ये bafla ठंडे होके तैयार हैं। इन्हें हम ठंडा इसलिए करते हैं ताकि ओवन पर रखते समय ये चिपके नहीं। और इसे हम इस तरीके से ओवन पर सीखने के लिए रख देंगे और कम से कम दो बार पलटे जब तक गैस की स्पीड फुल होनी चाहिए। और इसे हम ढक देंगे। तड़के की तैयारी कर लेते हैं। ये दाल हमने उबाल के रखी हुई है, इसमें नमक और हल्दी डाल के इसमें हमने उबाला हुआ है इसे। अब हम इसी को तड़का लगाएंगे। सबसे पहले के लिए हम पैन में तेल डालेंगे। हमारे ये तेल गर्म है बिल्कुल। अब इसमें हम क्या डालेंगे, आधा चम्मच राई, एक चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग। इसके बाद हम simple तरीके से दाल बनाएंगे, सिर्फ लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। इसमें हमने प्याज नहीं डाले हैं। ये दाल बिल्कुल simple तरीके की होगी।
जब तक हमारा ये सिक रहा है जब तक हम bafla पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हम लोगों ने इन्हें ठंडा कर लिया था तो ये चिपके नहीं। और दो बार हम पलटेंगे तब तक जब तक फुल गैस की स्पीड फुल रखेंगे और उसके बाद हम मध्य आंच में पकाएंगे। जब तक हमारा मसाला भी पक के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा टमाटर। हल्दी दाल में हम ऑलरेडी डाल चुके हैं इसलिए थोड़ी सी हल्दी और एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और bafla हैं इस हिसाब से तीखा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो और थोड़ी सी और डाल देंगे। एक चम्मच हम डालेंगे धनिया पाउडर और आधा चम्मच हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर। इसे फिर अच्छे से हिलाएंगे और इसमें थोड़ा सा नमक हम ऐड कर देंगे क्योंकि ऑलरेडी दाल में हम नमक डाल चुके हैं। और मसाला हम थोड़ा पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हम लोगों का मसाला पककर तैयार है। यहाँ हमारे टमाटर भी गल चुके हैं और ये तेल ऊपर आ गया है, मतलब मसाला पककर तैयार है। अब एक बार हम bafla को भी देख लेंगे, ये भी लगभग हमारे होने ही वाले हैं। अब हम गैस मद्दा कर देंगे। दो बार पलटने के बाद अब मध्य मध्य आंच पर हम सेकेंगे। इसके बाद हम मसाला जो पककर रेडी है हमारा, उसमें हम दाल ऐड कर देंगे। दाल को अच्छे से होने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी simple और बिल्कुल simple तरीके की दाल बनकर तैयार है। और अब हम इसे सर्व करेंगे। और इसमें हम धनिया ऊपर से ऐड करेंगे।
और इधर हमारे bafla भी बनकर रेडी हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये bafla हमारे फट गए हैं, मतलब bafla तैयार है। अब हम इन्हें घी में लगाएंगे। बाफलों में हम घी लगाएंगे। bafla आपको यदि थोड़े गर्म लगे तो आप सॉफ्ट कपड़े का यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये bafla बनकर तैयार है, दरदरे है। अब हम इनमें घी लगाएंगे। किस तरीके से लगाएंगे, इन्हें आधा आधा करके डायरेक्ट घी में इस तरीके से डुबो देंगे और अंदर जाके कर देंगे। ये फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, ये गर्मा गर्म हमारे bafla बनकर रेडी हैं। इनमें हम घी बहुत सारा डाला हुआ है ताकि ये अंदर से दरदरे हों। देखिए अंदर से भी ये बिल्कुल दरदरे हैं। अभी हम प्लेट थाली सजाएंगे। अब हम इन्हें ग्रीन चिली से सजाएंगे। और यदि आप दाल में नींबू डालकर खाना पसंद करें तो ये इसलिए। तो ये तैयार है हमारा गर्मा गर्म मालवी dal bafla. ये malwa की simple और साधारण डिश। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much.